Hello everyone, welcome to BYJU'S Government Exam Prep. Daily current affairs की सीरीज में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम 10th December 2020 के Current Affairs डिस्कस करेंगे। ये जो Current Affairs है ये आपके लिए SSC, डीपीसी, बैंकिंग और इसी तरीके के जो दूसरे गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं उसमें काफ़ी हेल्पफुल हो सकते हैं। इन Current Affairs में हम नेशनल अफेयर्स, इंटरनेशनल अफेयर्स, कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ जो न्यूज़ में होती है, स्पोर्ट्स न्यूज़, कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स और अवार्ड्स, इन सभी के बारे में चर्चा करते हैं। साथ ही यहाँ पर आपको कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस दिए जाते हैं जिनका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है और इस तरीके से हम जो ये सेशन है इसे इंटरेक्टिव बनाने की कोशिश करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आज का हमारा सबसे पहला सेक्शन जो हम डिस्कस करेंगे वो है नेशनल अफेयर्स अर्थात राष्ट्रीय मामले। और राष्ट्रीय मामले में सबसे पहला न्यूज आर्टिकल है PM Modi inaugurates virtual India Mobile Congress 2020। हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इनोग्रेट और एड्रेस किया गया है the virtual edition of India Mobile Congress 2020। India Mobile Congress का जो 2020 का वर्चुअल एडिशन हो रहा है उसका उद्घाटन और संबोधन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया 8 दिसंबर 2020 को। अगर हम यहाँ पर इंडिया मोबाइल कांग्रेस के बारे में बात करें तो इंडिया मोबाइल कांग्रेस जो है वो एक लार्जेस्ट मोबाइल टेक्नोलॉजी इवेंट है साउथ एशिया का और इंडिया का। और यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि इसे ऑर्गेनाइज किया जाता है department of telecommunication along with cellular operation association of India, अर्थात डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन जो है वो cellular operation association of India के साथ में मिलकर इंडिया मोबाइल कॉन्फ्रेंस जो है उसे ऑर्गेनाइज करता है। तो अगर इस कांग्रेस के बारे में बात करें तो ये जो गवर्नमेंट एंटिटीज है, इंडस्ट्री है और जो दूसरे इकोसिस्टम के प्लेयर हैं उनको साथ में लेकर आती है और ये एक कॉमन प्लेटफॉर्म की तरह एक्ट करती है जहां पर डिस्कस किया जा सकता है और डिस्प्ले किया जाता है जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी होती है इन दी वर्ल्ड उसको। इसके अलावा लार्जेस्ट डिजिटल इवेंट होने के साथ ही ये एक लार्जेस्ट नेटवर्किंग इवेंट भी है भारत का। ये जो इवेंट है इसे इसलिए ऑर्गेनाइज किया जाता है ताकि जो स्टार्टअप्स हैं उसे प्रमोट किया जा सके, जो इनोवेटर्स हैं और जो एंटरप्राइजेस हैं उन्हें प्रमोट किया जा सके। इसके साथ ही ये जो लोकल मैन्युफैक्चरिंग होती है उसे भी प्रमोट करता है और ये इन्वेस्टमेंट्स जो है उन्हें लेकर आता है हमारे देश में। ये जो इवेंट है ये एज अ प्लेटफॉर्म एक्ट करता है to spread knowledge about the ongoing research and development in the field. अर्थात ये जो इवेंट है ये एक ऐसे मंच के रूप में कार्य करता है जो कि जागरूकता फैलाता है और साथ ही जो रिसर्च और डेवलपमेंट हो रहा है फील्ड में उसे आगे लेकर आता है। इसके साथ ही ये इंटरनेशनल रीजनल कॉरपोरेशन जो है in south and south east region उसको एनहेंस करता है। तो ये जो 2020 में इंडिया मोबाइल कांग्रेस हो रही है, इसका एक तो थीम आपको पता होनी चाहिए। तो इसकी थीम है inclusive innovation smart secure sustainable. तो ये जो थीम है ये आपको याद रखनी है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि ये जो इवेंट है ये थ्री डेज इवेंट है जो कि एट्थ दिसंबर से टेंथ दिसंबर 2020 के बीच में आयोजित किया जाएगा। इसके साथ ही ये जो इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2020 है, ये आपको ध्यान रखना है कि ये ऑर्गेनाइज की जाती है डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर आता है और cellular operator association of India के द्वारा, अर्थात भारत सरकार के दूरसंचार विभाग और cellular operation association of India के द्वारा इसका आयोजन किया जाता है। अगर हम इसके ऑब्जेक्टिव की बात करें कि इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2020 का ऑब्जेक्टिव क्या है, तो it is to align with prime minister's vision to promote Atmanirbhar Bharat, digital inclusivity and sustainable development, entrepreneurship and innovation and drive foreign and local investment, encourage research and development in the telecom and emerging technology centre. अर्थात आईएमसी 2020 जो हो रहा है उसका उद्देश्य है कि प्राइम मिनिस्टर का जो विजन है उसे अलाइन करना। उस विजन में आते हैं आत्मनिर्भर भारत, डिजिटल समावेश और सतत विकास, उद्यमिता और नवाचार। तो इनको बढ़ावा देने के लिए प्रधानमंत्री के दृष्टिकोण को संरेखित करना इसका उद्देश्य है। साथ ही विदेशी और स्थानीय निवेश जो है उसको बढ़ावा देना और वहीं पे दूरसंचार और उभरते हुए जो प्रौद्योगिकी के क्षेत्र हैं उसमें अनुसंधान और विकास को प्रोत्साहित करना। अब हम चलते हैं नेक्स्ट न्यूज आर्टिकल की तरफ। तो नेशनल अफेयर्स में अगला न्यूज आर्टिकल जिसके बारे में हम चर्चा करेंगे वो है लक्षद्वीप डिक्लेयर्ड 100% ऑर्गेनिक। तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए सबसे पहले देश में वो कौन सी पहली स्टेट थी जो कि ऑर्गेनिक डिक्लेयर की गई थी। तो भारत देश की सबसे पहली ऑर्गेनिक स्टेट कौन सी है, तो वो है सिक्किम। ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो ये आपको पता होना चाहिए। और अब सिक्किम के बाद में दूसरा लक्षद्वीप है जिसे 100% ऑर्गेनिक डिक्लेयर कर दिया गया है। तो लक्षद्वीप जो कि हमारे देश की एक यूनियन टेरिटरी है, केंद्र शासित प्रदेश है, उसको कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के द्वारा, अर्थात इसे ministry of agriculture and farmer welfares के द्वारा जैविक कृषि क्षेत्र घोषित कर दिया गया है। इसे ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर एरिया घोषित कर दिया गया है। ये जो यूटी है, ये जो केंद्र शासित प्रदेश है, ये सिक्किम के बाद में इस स्टेटस को अचीव करने वाला दूसरा बन गया है, दूसरे स्थान पर आ गया है। सबसे पहले सिक्किम जो था उसके पास में 100% ऑर्गेनिक रीजन होने का स्टेटस था और अब ये जो स्टेटस है दूसरा लक्षद्वीप को भी मिल गया है। लेकिन यहाँ पर इसके साथ ही ये आपको ध्यान रखना है कि जो सिक्किम है वो एक राज्य है और जो लक्षद्वीप है वो केंद्र शासित प्रदेश है। तो इस प्रकार से ये भारत के केंद्र शासित प्रदेशों में पहला स्थान प्राप्त करने वाला है, अर्थात ये फर्स्ट यूनियन टेरिटरी है भारत में जिसे ये स्टेटस अचीव हुआ है। ये जो यूनियन टेरिटरी है इसका क्षेत्रफल है 32 स्क्वायर किलोमीटर। तो 32 स्क्वायर किलोमीटर की जो यूनियन टेरिटरी है का जो केंद्र शासित प्रदेश है, it has been certified as organic under union government's Paramparagat Krishi Vikas Yojana. अर्थात ये जो यूनियन टेरिटरी है इसके पूरे क्षेत्र को केंद्र सरकार की जो परंपरागत कृषि विकास योजना है उसके तहत जैविक रूप में प्रमाणित किया गया है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब हम यहाँ पर अगर ऑर्गेनिक फार्मिंग के बारे में चर्चा करें, हमने देखा कि लक्षद्वीप जो है उसे 100% ऑर्गेनिक डिक्लेयर कर दिया गया है। सिक्किम जो है वो पहला राज्य था भारत में 100% ऑर्गेनिक डिक्लेयर होने वाला। तो ऑर्गेनिक होता क्या है, ऑर्गेनिक फार्मिंग जो है उसका मतलब क्या होता है? तो ऑर्गेनिक फार्मिंग जो है वो एक ऐसी टेक्निक है जिसमें cultivation of plant and rearing of animal involve होता है इन नेचुरल वेज। अर्थात ये ऐसी टेक्निक है जिसमें प्लांट का कल्टीवेशन और एनिमल रियरिंग जो है उसे नेचुरल तरीकों से किया जाता है और इसमें किसी भी तरीके के जो सिंथेटिक सब्सटेंस है उसे अवॉइड किया जाता है ताकि जो मिट्टी का उपजाऊपन है उसे बनाए रखा जाए और जो इकोलॉजिकल बैलेंसेस है उसे बनाए रखा जाए। और इससे क्या होता है कि ऑर्गेनिक फार्मिंग जो होती है उसका एम होता है to minimise wastage and pollution. अर्थात जो जैविक कृषि होती है उसका एम होता है कि जो वेस्टेज है उसे कम से कम किया जाए और जो प्रदूषण है उसे कम से कम किया जाए। और इसमें बायोलॉजिकल मेथड्स जो हैं वो इन्वॉल्व होते हैं, अर्थात इसमें किसी भी प्रकार के जो केमिकल्स हैं उनका उपयोग नहीं किया जाता है खेती में या फिर जानवरों को चराने में। तो ऐसा करने के क्या बेनिफिट होते हैं, ऑर्गेनिक फार्मिंग के क्या बेनिफिट होते हैं? तो सबसे पहले इसका मेन बेनिफिट ये होता है कि ऑर्गेनिक फार्मिंग से जो इनपुट कॉस्ट होती है एग्रीकल्चर की वो कम हो जाती है। इनपुट कॉस्ट का मतलब होता है कि फसल उगाने के लिए जिन वस्तुओं की आवश्यकता होती है, जैसे फर्टिलाइजर्स हो गए, केमिकल हो गए, उनकी आवश्यकता कम होती है तो इनपुट कॉस्ट कम हो जाती है। इसके अलावा एनवायरमेंटल फ्रेंडली होती है ये। इसके साथ ही जो सॉइल स्ट्रक्चर होता है वो इम्प्रूव होता है ऑर्गेनिक फार्मिंग से और इसका बाद में प्रीमियम प्राइस मिलता है किसानों को। तो यहाँ पर अगर हम लक्षद्वीप के बारे में बात करें तो लक्षद्वीप के संबंध में हमको पता है कि ये ज्योग्राफिकली जो है वो भारत का जो मेन स्ट्रीम लैंड है उससे अलग है। ज्योग्राफिकली यहाँ पर आप मैप में देख सकते हैं कि ये जो मेन स्ट्रीम भारत है उससे लक्षद्वीप अलग है। इससे क्या होता है कि लक्षद्वीप की जो आवश्यकता की चीजें होती है उसे भारत के मेनलैंड से ट्रांसपोर्ट किया जाता है, लेकिन there has been no shipment of chemicals and fertilizers to the island group for last 15 years, अर्थात पिछले 15 वर्षों से इस द्वीप समूह में रसायनों और उर्वरकों का कोई भी शिपमेंट नहीं हुआ है। और ये जो यूटी एडमिनिस्ट्रेशन है, ये जो केंद्र शासित प्रदेश का प्रशासन है, ये केवल खाद, पोल्ट्री खाद, हरी पत्ती खाद जैसे जो इनपुट है, इनका उपयोग करके खेती का अभ्यास कर रहा है, एग्रीकल्चर प्रैक्टिस कर रहे हैं। और the UT has not made any expenditure on procurement of chemical, अर्थात इस केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा रसायनों की खरीद के लिए कोई भी खर्च नहीं किया गया है। तो इस तरीके से लक्षद्वीप जो है वो 100% ऑर्गेनिक स्टेट बन गया है। इसके अलावा अगर हम दूसरे स्टेट का ऑर्गेनिक फार्मिंग के संबंध में बात करें तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि जो उत्तराखंड है that was first state to launch organic farming policy in 2000, अर्थात ऑर्गेनिक फार्मिंग पॉलिसी लॉन्च करने वाला देश का पहला राज्य था उत्तराखंड 2000 में। इसके बाद में Sikkim was the first state to become 100% organic, ये मैंने आपको पहले भी बताया। अब अगर हम लक्षद्वीप के संबंध में कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स के बारे में चर्चा करें तो सबसे पहले लक्षद्वीप की राजधानी आपको पता होनी चाहिए। लक्षद्वीप की राजधानी है कावारत्ती। और इसके बाद में लक्षद्वीप जो है it is a group of 36 islands, ये नंबर आपको याद रखना है। लक्षद्वीप 36 द्वीपों का एक समूह है। इसके साथ ही लक्षद्वीप आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये एक यूनियन टेरिटरी है, तो इसका जो उच्च न्यायालय है, इसका जो न्यायिक क्षेत्र है वो केरल उच्च न्यायालय के अंदर आता है। केरल उच्च न्यायालय जो है वो एर्नाकुलम में है और उसके अंतर्गत इसका न्यायिक क्षेत्र आता है। इसके अलावा आपको लक्षद्वीप के बारे में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है जो आपसे पूछा जा सकता है। यहाँ पर पित्ती नाम का एक आइलैंड है जो कि अनइनहेबिटेटेड आइलैंड है, यहाँ पर कोई भी नहीं रहता है और इसे बर्ड सेंचुरी के रूप में डिक्लेयर किया गया है। ये जो पित्ती आइलैंड पर बर्ड सेंचुरी है ये ओनली बर्ड सेंचुरी है इन लक्षद्वीप, अर्थात ये लक्षद्वीप में एकमात्र पक्षी अभ्यारण्य है। इसके साथ ही आपको यहाँ पर ये भी ध्यान रखना है कि जो संगम लिटरेचर है, जो संगम ग्रंथ है, उनके अनुसार जो लक्षद्वीप आइलैंड है उस पर चेराज का नियंत्रण था। तो ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है लक्षद्वीप आइलैंड के संबंध में। इसके बाद में अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो नेशनल अफेयर्स में अगले पॉइंट के बारे में हम चर्चा करेंगे और ये है Google India's year in search result, अर्थात गूगल इंडिया ने अपना ईयर इन सर्च के रिजल्ट प्रकाशित किए हैं और उसके अनुसार आईपीएल अर्थात इंडियन प्रीमियम लीग जो है उसने कोरोना वायरस वर्ड को बीट कर दिया है और ये इंडिया का most search word on Google बन गया है।
in 2020 as per Google India's year in search report released on December 9 2020। अर्थात Google India year in search का जो 9 दिसंबर 2020 को परिणाम प्रकाशित हुए हैं, उसके अनुसार वर्ष 2020 में गूगल पर भारत का जो सबसे ज्यादा अधिक सर्च किया जाने वाला शब्द है वो आईपीएल अर्थात इंडियन प्रीमियर लीग बन गया है और इसने कोरोना वायरस को भी पछाड़ दिया है। अगर हम इंटरनेशनली बात करें, अंतर्राष्ट्रीय रूप से बात करें, तो अंतर्राष्ट्रीय रूप से गूगल पर सबसे अधिक 2020 में सर्च किया जाने वाला शब्द कोरोना वायरस था, लेकिन भारत के संबंध में ये आईपीएल था। और इसके बाद में अगर हम इंटरनेशनली बात करें तो दूसरे नंबर का शब्द था चुनाव परिणाम और तीसरे नंबर का शब्द था कोबे ब्रायंट। तो इसकी डिटेल में हम चर्चा करें तो top trending personality in India 2020 जो गूगल के अनुसार रही भारत के शीर्ष ट्रेंडिंग व्यक्तित्व 2020 जो गूगल सर्च में रहे वो जॉई बिडेन सबसे पहले, उसके बाद में अर्नब गोस्वामी, तीसरी कनिका कपूर, चौथी किम जॉन उंग और पांचवें अमिताभ बच्चन। जो गूगल पर सर्च किया गया पर्सनैलिटी उसमें ये टॉप 5 में रहे 2020 के लिए। और वहीं पे गूगल के जो ट्रेंडिंग सर्च थे भारत में 2020 में, 2020 में भारत में गूगल की टॉप ट्रेंडिंग जो सर्च है उसमें सबसे पहले आईपीएल है, दूसरा कोरोना वायरस रहा, तीसरा यूएस इलेक्शन रिजल्ट्स रहा और चौथा पीएम किसान योजना, पांचवा बिहार इलेक्शन रिजल्ट्स रहे। तो यहाँ पर अगर हम आईपीएल के बारे में चर्चा करें जो कि टॉप ट्रेंडिंग सर्च में रहा, तो ये दिखाता है इंडियन का search for Indian Premier League this year. और ये देखा गया कि डेडली कोरोना पैंडेमिक से भी ज्यादा आईपीएल सर्च किया गया। The popular cricket tournament has been postponed from its usual schedule this year due to COVID outbreak. तो बीसीसीआई जो है उनने डिसाइड किया था फाइनली आईपीएल को होस्ट करना सितंबर से नवंबर के बीच में, और सितंबर से नवंबर की जो विंडो थी उसके बीच में यूएई में आईपीएल होस्ट किए गए थे। यूएई में आईपीएल कराया गया था और इसे इंडिया से बाहर शिफ्ट कर दिया गया था due to spike in COVID nineteen cases in the country. It was first major cricket tournament to be held in a bio bubble amid the pandemic without a live audience. तो ये जो आईपीएल है ये पहला क्रिकेट टूर्नामेंट था जो कि बायो बबल में हुआ था। अब आपको यहाँ पर बायो बबल भी समझना है कि बायो बबल क्या होता है, ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। अभी ये जो शब्द है ये न्यूज में काफी देखने को मिल रहा है। तो बायो बबल जो है अगर आसान भाषा में इसका मतलब समझे तो ये एक ऐसा वातावरण है जिसमें रहने वाला जो है वो बाहरी दुनिया से किसी भी तरीके से कट जाता है। तो जब आईपीएल आयोजित किए गए थे तो उसमें जो खिलाड़ी थे वो बायो बबल में थे, अर्थात उनको पहले कोविड नाइन्टीन का टेस्ट कराए गए और जो खिलाड़ी और खिलाड़ियों के अलावा जो होटल में रहे उन होटल का स्टाफ था और साथ ही जो और संबंधित स्टाफ था उन सभी में वही लोग जो कोविड नेगेटिव थे वो उस क्षेत्र के अंदर गए और जब तक ये टूर्नामेंट पूरा नहीं हो जाता पूरा तब तक उन्हें बाहर आने की अनुमति नहीं थी। तो इसमें आईपीएल में हिस्सा ले रहे जो प्लेयर्स थे, जो स्पोर्ट स्टाफ था, मैच ऑफिशियल थे, यहाँ तक कि जो होटल का स्टाफ थे, यहाँ तक कि कोरोना टेस्ट करने वाली जो मेडिकल टीम है उन तक को भी तय दायरे के बाहर जाने की अनुमति नहीं होती है। और इसके दायरे में रहने वाला जो व्यक्ति है वो बाहरी दुनिया के किसी भी व्यक्ति से संपर्क नहीं कर सकता है, तो ये बायो बबल होता है। इसके साथ ही अगर हम गूगल के बारे में चर्चा करें तो गूगल के बारे में आपको पता है कि ये एक अमेरिकन मल्टीनेशनल टेक्नोलॉजी कंपनी है जिसकी स्पेशलिटी है इंटरनेट रिलेटेड सर्विस और प्रोडक्ट्स में। और इसके साथ ही आपको सबसे पहले गूगल की स्थापना कब हुई थी ये पता होना चाहिए। तो गूगल की स्थापना 1998 में हुई थी। गूगल के फाउंडर अर्थात संस्थापक कौन है इसके बारे में हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। गूगल के जो संस्थापक हैं वो हैं लैरी पेज और सर्जी ब्रिन। इसके अलावा गूगल के सीईओ कौन है अभी ये भी आपको पता होना चाहिए। तो गूगल के सीईओ हैं सुंदर पिचाई और ये 2015 में गूगल के सीईओ बने थे। अब हम चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन की तरफ। अगला सेक्शन है इंटरनेशनल अफेयर्स अर्थात अंतर्राष्ट्रीय मामले। तो इसमें हम चर्चा करेंगे माउंट एवरेस्ट के बारे में जो कि दुनिया की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। यहाँ पर हम माउंट एवरेस्ट की न्यू हाइट के बारे में डिस्कस करेंगे। Mount Everest new height is 8848.86 metres Nepal and China. Nepal और चाइना ने जॉइंटली अनाउंस की है माउंट एवरेस्ट की न्यू हाइट। ये उन्होंने एक साल तक जो डेटा है उसे प्रोसेस करने के बाद में अनाउंस की है और जो माउंट एवरेस्ट की नई हाइट है वो अनाउंस की गई है 8848.86 मीटर। इससे पहले माउंट एवरेस्ट की जो हाइट मानी जाती थी वो मानी जाती थी 8848 मीटर्स। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि 0.86 मीटर्स ज्यादा हाइट बताई गई है नेपाल और चाइना के द्वारा जो नया अनाउंसमेंट किया गया है इसमें। और ये जो पहले हाइट बताई जाती थी ये थी as per measurement done by Survey of India in 1954, अर्थात 1954 में सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा जो माप लिया गया था उसके अनुसार 8848 मीटर माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई बताई जाती थी। इसके साथ ही नेशनल ज्योग्राफी सोसाइटी ने 5 मई 1999 को जीपीएस उपग्रह का प्रयोग के करके जो माउंट एवरेस्ट है उसकी ऊंचाई 8850 मीटर होने की पुष्टि की थी। तो इसलिए पहले माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई को लेकर कुछ अटकलें थी, जिसके बाद में नेपाल और चीन ने अब ये जो डेटा है ये नया डेटा दिया है। अगर हम माउंट एवरेस्ट के बारे में यहाँ पर बात करें तो माउंट एवरेस्ट जो है वो विश्व की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है और ये नेपाल में जो हिमालय पर्वत है उसका भाग है। यहाँ पर माउंट एवरेस्ट के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट अगर हम देखें तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जो माउंट एवरेस्ट है उसका नाम किसके नाम पर रखा गया है। तो उसका जो नाम है वो जॉर्ज एवरेस्ट के नाम पर रखा गया है। जो जॉर्ज एवरेस्ट हैं वो 1830 से लेकर 1843 तक भारत के महासर्वेक्षक रहे थे और इससे पहले इस चोटी को चोटी 15 के नाम से जाना जाता था।
और उसके बाद में इसका नाम माउंट एवरेस्ट रखा गया। इसके साथ ही अगर हम माउंट एवरेस्ट के अन्य नामों के बारे में चर्चा करें तो माउंट एवरेस्ट जो है उसे पृथ्वी के तीसरे ध्रुव के नाम से भी जाना जाता है। और इसके अलावा माउंट एवरेस्ट को नेपाल में बोला जाता है सगरमथा और साथ ही तिब्बत में इसे बोला जाता है कोमोलांगमा। तो इस तरीके से माउंट एवरेस्ट के दूसरे नाम भी आपको पता होने चाहिए। तो अगर हम यहाँ पर ये बात करें कि नेपाल ने फिर से माउंट एवरेस्ट की माप क्यों की है, why did Nepal undertake measurement of Mount Everest again, तो नेपाल जो है इसने कई अटकलों के कारण इसकी जो ऊंचाई है उसे पुनः मापने का निर्णय किया। तो 2015 में भूकंप आया था नेपाल में और उसने राष्ट्र में बड़े पैमाने पर विनाश किया था और उसके बाद में ये बोला जा रहा था कि ये जो वास्तविक ऊंचाई उस समय मानी जाती थी 8848 मीटर, वो भूकंप के बाद में परिवर्तित हुई होगी और 8848 मीटर वास्तविक ऊंचाई नहीं हो सकती है माउंट एवरेस्ट की भूकंप के बाद में। और इसके बाद में नेपाल ने इस पहाड़ की ऊंचाई को मापने के लिए जो नेपाल के अधिकारी और विशेषज्ञ हैं उन्हें तैनात किया और अपने घरेलू प्रयासों में चीन के साथ भी उन्होंने समन्वय किया, चाइना के साथ भी उन्होंने कोऑर्डिनेट किया और उसके बाद में अब ये जो ऊंचाई है इसे 0.86 मीटर बढ़ा हुआ बताया है। इसके साथ ही अगर हम यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देखें कि जो माउंट एवरेस्ट है उसके कुछ मेजर माउंटेनियर्स अर्थात कुछ प्रमुख पर्वतारोही कौन-कौन रहे हैं, तो विश्व के जो सर्वोच्च शिखर है माउंट एवरेस्ट उस तक पहुँचने के लिए जो क्रम है वो सन 1953 से शुरू हुआ था और एवरेस्ट शिखर पर जाने के लिए तिब्बत की ओर से चढ़ने पर आयु सीमा की कोई भी बाध्यता नहीं है। तो सबसे पहले एडमंड हिलेरी और टेंजिंग नॉर्गे ये व्यक्ति थे जो 1953 में माउंट एवरेस्ट तक पहुँचने वाले पहले व्यक्ति बने। इसके अलावा जुको तबई जो है वो एवरेस्ट की चोटी पर पहुँचने वाली विश्व की पहली महिला बनी। ये थी जापान से और ये पहुँची थी 1975 में माउंट एवरेस्ट की इन्होंने चढ़ाई की थी। इसके बाद में बछेंद्री पाल जो है वो एवरेस्ट की चोटी पर पहुँचने वाली पहली भारतीय महिला बनी। इन्होंने 1984 में एवरेस्ट की चोटी की चढ़ाई करी। इसके बाद में फू दोरजी, फू दोरजी जो है वो बिना ऑक्सीजन के एवरेस्ट की चोटी पर पहुँचने वाले विश्व के पहले व्यक्ति बने। ये 9 मई 1984 को बिना ऑक्सीजन के एवरेस्ट की चोटी पर पहुँचे। इसके अलावा हम यहाँ पर बात करेंगे टॉम विटाइकर की, तो टॉम विटेकर जो है वो एवरेस्ट के शिखर पर पहुँचने वाले पहले विकलांग व्यक्ति बने जो कि कृत्रिम टांग के सहारे एवरेस्ट शिखर तक पहुँचे। तो ये इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन की तरफ जो कि है various national and international personalities in news, अर्थात समाचार में विभिन्न राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय व्यक्तित्व। और इसमें हम चर्चा करेंगे अनिल सोनी के बारे में। Anil Soni appointed first CEO of the World Health Organization Foundation. तो अनिल सोनी जो हैं वो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन फाउंडेशन के फर्स्ट सीईओ अपॉइंट किए गए हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन फाउंडेशन जो है वो हाल ही में बनाया गया है और अनिल सोनी को इसका पहला सीईओ अपॉइंट किया गया है। अनिल सोनी जो है वो यूएस बेस्ड और इंडियन ओरिजिन के हेल्थ एक्सपर्ट हैं, अर्थात ये अमेरिका आधारित भारतीय मूल के स्वास्थ्य पेशेवर हैं और इनको the World Health Organization Foundation के पहले मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है। इससे पहले वो अमेरिका में ग्लोबल हेल्थ केयर कंपनी जो है विएट्रिस, उसके साथ में काम कर रहे थे और यहाँ उन्होंने head of global infectious disease के रूप में कार्य किया है, अर्थात यहाँ पर ही served as head of global infectious diseases. ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के सीईओ के रूप में अपनी जो भूमिका है उसे 1 जनवरी 2021 से ग्रहण करेंगे। तो यहाँ पर अगर हम वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन फाउंडेशन के बारे में चर्चा करें तो इसे लॉन्च किया गया था in May 2020 as an independent grant making agency, अर्थात इसे एक स्वतंत्र अनुदान निर्माण एजेंसी के रूप में लॉन्च किया गया था जो कि जिनेवा स्विट्जरलैंड बेस्ड है। इसे लॉन्च किया गया था to work alongside the World Health Organization and the global health community to address the most pressing global health challenges, अर्थात इसकी स्थापना की गई थी ताकि जो डब्ल्यू एच ओ और वैश्विक स्वास्थ्य समुदाय है उसके साथ में कार्य किया जा सके और जो वैश्विक स्वास्थ्य चुनौतियां हैं उनका समाधान करने के लिए कार्य किया जा सके। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर आपको पता होना चाहिए। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय है जिनेवा जो कि स्विट्जरलैंड में है और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर जनरल अर्थात महानिदेशक है टेड्रोस एडनॉम। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो पर्सनालिटीज में अगला पॉइंट है father of fibre optics Narendra Singh Kapany passes away. Narendra Singh Kapany जिन्हें फादर ऑफ फाइबर ऑप्टिक्स भी बोला जाता है, उनकी मृत्यु हो गई है। तो यहाँ पर आपको याद रखना है, अगर आपसे पूछा जाता है कि फादर ऑफ फाइबर ऑप्टिक्स के रूप में किसे जाना जाता है तो वो है नरेंद्र सिंह कपानी। नरेंद्र सिंह कपानी जो है he is the man who revolutionised internet surfing speed, अर्थात इनके द्वारा जो फाइबर ऑप्टिक्स की खोज की गई उसके बाद में इंटरनेट सर्फिंग की जो स्पीड है उसमें रेवोल्यूशन आया था और अब इनकी मृत्यु हो गई है। ये इंडिया में बॉर्न हुए थे और ये एक अमेरिकन फिजिसिस्ट थे जिनका नाम लिया जाता है as one of the seven unsung heroes by Fortune in their businessman of the century issue of November 1999। अर्थात भारत में जन्मे और अमेरिकी भौतिकी विज्ञानी को फॉर्च्यून ने नवंबर 1990 के अपने बिजनेसमैन अंक के सात अनसंग हीरो में से एक के रूप में नामित किया था। Kapany was the first to transmit images through fiber optics back in 1954 and laid the foundation for high speed internet technology. अर्थात कपानी जो है वो 1954 में फाइबर ऑप्टिक्स के माध्यम से चित्रों को प्रसारित करने और हाई स्पीड इंटरनेट तकनीक की नींव रखने वाले पहले व्यक्ति बने और इनके द्वारा जो ये इन्वेंशन की गई थी, इन्होंने अपनी खुद की इन्वेंशन का बिजनेस में इस्तेमाल किया। उन्होंने न केवल फाइबर ऑप्टिक्स की नींव रखी बल्कि व्यवसाय के लिए अपने स्वयं का जो आविष्कार है उसका इस्तेमाल भी किया। And he founded the Optics Technology Incorporation and Captron Incorporation in 1960 and 1973 respectively. इसके साथ ही he studied at Agra University and then moved to Imperial College in London. He received his PhD from the University of London in 1955. अर्थात इनके बैकग्राउंड के बारे में अगर हम बात करें तो आगरा विश्वविद्यालय से इन्होंने पढ़ाई करी है और फिर ये लंदन के इंपीरियल कॉलेज चले गए और उन्होंने 1955 में लंदन विश्वविद्यालय से पीएचडी की उपाधि प्राप्त की थी। अब हम चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन की तरफ जो कि है बुक्स एंड अवार्ड्स अर्थात पुस्तकें और पुरस्कार। और इसमें हम सबसे पहले चर्चा करेंगे United Nation Investment Promotion Award 2020 की। Invest India wins United Nation Investment Promotion Award 2020 अर्थात इन्वेस्ट इंडिया को यूएन इन्वेस्टमेंट प्रमोशन अवार्ड 2020 जो है वो मिल गया है। ये जो संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन है, United Nation Conference on Trade and Development, ये जेनेवा बेस्ड है अर्थात इसका हेडक्वार्टर जेनेवा में है और इनने इन्वेस्ट इंडिया को संयुक्त राष्ट्र निवेश प्रोत्साहन पुरस्कार से सम्मानित किया है। अगर हम इन्वेस्ट इंडिया के बारे में बात करें तो इन्वेस्ट इंडिया जो है वो नेशनल इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एजेंसी है भारत की, अर्थात ये भारतीय राष्ट्रीय निवेश संवर्धन एजेंसी है। तो आपको ध्यान रखना है कि जो United Nation Investment Promotion Award 2020 है वो भारत ने जीता है और वो भारत की इन्वेस्ट इंडिया एजेंसी ने जीता है। Invest India agency was declared the winner from among 180 global investment promotion agencies, अर्थात 180 वैश्विक निवेश संवर्धन एजेंसियों में से इन्वेस्ट इंडिया को विजेता चुना गया है। United Nations Investment Promotion Award 2020 जो रहा उसका जो इवैल्यूएशन किया गया उसका बेसिस था the response of IPAs to the COVID 19 pandemic, अर्थात 2020 का जो संयुक्त राष्ट्र निवेश संवर्धन पुरस्कार दिया गया उसके मूल्यांकन का जो आधार था वो ये था कि कोविड 19 महामारी के लिए ये जो विभिन्न आई हैं, इन्वेस्टमेंट प्रमोशन एजेंसीज हैं, इनकी प्रतिक्रिया किस प्रकार की रही है। और ये जो एनुअल अवार्ड है ये रिकॉग्नाइज करता है और सेलिब्रेट करता है the outstanding achievement and best practices of investment promotion councils across the globe. अब अगर हम यहाँ पर इन्वेस्ट इंडिया के बारे में बात करें जिसे ये अवार्ड मिला है, तो इन्वेस्ट इंडिया जो है वो एक नॉन प्रॉफिट वेंचर है under department of promotion of industries and internal trade, ministry of commerce and industry. तो आपको याद रखना है ये कौन से डिपार्टमेंट के अंदर आता है, ये आता है उद्योग और आंतरिक व्यापार, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के तहत एक गैर लाभकारी उपक्रम के रूप में। इसके साथ ही आपको इन्वेस्ट इंडिया के एमडी और सीईओ पता होने चाहिए, तो इसके एमडी और सीईओ हैं दीपक बागला। और इसके साथ ही इसकी स्थापना की गई थी 2009 में और इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको पता होने चाहिए। अब हम चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन की तरफ जो कि है स्पोर्ट्स न्यूज अर्थात खेल समाचार। और खेल समाचार में आज हम चर्चा करेंगे वर्ल्ड एथलेटिक्स अवार्ड 2020 की। तो वर्ल्ड एथलेटिक्स अवार्ड 2020 जो है वो मेल में मिला है मोंडो डुप्लांटिस को, जो कि स्वीडन से हैं, और फीमेल कैटेगरी में ये अवार्ड मिला है यूलिमार रोजास को, जो कि वेनेजुएला से हैं। अर्थात ये जो दोनों ही एथलीट हैं इनके द्वारा वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़े गए और वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ने वाले स्वीडन के मोंडो डुप्लांटिस और वेनेजुएला की यूलिमार रोजास को विश्व एथलेटिक पुरस्कार 2020 जो है उसमें महिला और पुरुष विश्व एथलेटिक ऑफ द ईयर नामित किया गया है। तो यहाँ पर आपको ये देखना है कि मोंडो डुप्लांटिस जो है वो स्वीडन से है और यूलिमार रोजास जो है वो वेनेजुएला से हैं, और ये दोनों ही अपने देश के पहले प्राप्तकर्ता बने हैं इस प्रेस्टिजियस अवार्ड के। तो यह इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके साथ ही ये जो सेरेमनी है ये कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल के कारण जो है वो वर्चुअल रूप से आयोजित की गई थी। अब हम यहाँ पर इन दोनों एथलीट्स के बारे में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे मोंडो डुप्लांटिस की। तो मोंडो डुप्लांटिस सबसे पहले किस खेल से संबंधित हैं? तो ये संबंधित है पोल वॉल्ट से, और इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है पोल वॉल्ट से संबंधित उसे दो बार तोड़ा है on back to back weekends in February just a few weeks before COVID nineteen brought the sporting world a halt. अर्थात कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण जो लॉकडाउन लगना शुरू हुआ था और उसके कारण जो खेल का क्षेत्र है उसके रुकने से कुछ समय पहले ही इनके द्वारा वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया था पोल वॉल्ट में बाय टॉपिंग 6.7 मीटर और 6.18 मीटर। और जब प्रतियोगिता अंत में फिर से शुरू हुई 2020 के अंत में जब प्रतियोगिताएं होना फिर से शुरू हुई तो डुप्लांटिस ने अपने सीजन को कैप किया और सबसे उच्चतर आउटडोर वॉल्ट का जो स्कोर है 6.15 मीटर वो बनाया और साथ ही 16 प्रतियोगिताओं में इन्होंने भाग लिया और सभी में ये अपराजित रहे। इसके साथ ही जो मोंडो डुप्लांटिस हैं इन्होंने पिछले महीने ही अपना ट्वेंटी बर्थडे मनाया है। तो ये यंगेस्ट एथलीट बन गए हैं जिन्हें world athlete of the year का अवार्ड मिला है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, world athlete of the year का अवार्ड जीतने वाले सबसे यंगेस्ट एथलीट जो है वो मोंडो डुप्लांटिस बन गए हैं। ये मात्र 21 वर्ष के हैं। इसके बाद में हम बात करेंगे यूलिमार रोजास की। तो यूलिमार रोजास जो है हमने देखा कि ये वेनेजुएला से हैं और ये किस खेल से संबंधित है? ये है ट्रिपल जंप से संबंधित। ट्रिपल जंप में इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है with a leap of 15.43 metre और इसके साथ ही चार ट्रिपल जंप के जो कंपटीशन हुए इंडोर और आउटडोर, ये उन्होंने जीते हैं और ये अनडिफीटेड रही। तो इन दोनों ने ही वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है वो तोड़े थे। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट सेक्शन की, इंपॉर्टेंट डेज अर्थात महत्वपूर्ण दिवस। और महत्वपूर्ण दिवस में आज हम चर्चा करेंगे वर्ल्ड ह्यूमन राइट्स डे अर्थात विश्व मानवाधिकार दिवस के बारे में, जो कि प्रति वर्ष 10 दिसंबर को मनाया जाता है। Human rights day is celebrated on 10th December annually across the world. मानवाधिकार दिवस पूरे विश्व में 10 दिसंबर को मनाया जाता है। इस दिन 1948 में संयुक्त राष्ट्र महासभा अर्थात यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा अर्थात universal declaration of human rights को अपनाया था और उसकी घोषणा की थी। अगर हम 2020 की थीम के बारे में बात करें तो वर्ल्ड ह्यूमन राइट्स की 2020 की थीम है recover better, stand up for human rights. इसके साथ ही अगर हम यहाँ पर ये बात करें कि ह्यूमन राइट्स डे क्यों सेलिब्रेट किया जाता है, तो it is celebrated all over the world to achieve real right for human being. It aims to improve socio-cultural and physical well-being of the people throughout the world. ये जो डे है इन्हें कुछ महत्वपूर्ण कारणों से मनाया जाता है, जैसे कि अवेयरनेस फैलाने के लिए about human right among the people in the world. इसके साथ ही इसे मनाया जाता है to improve the effort of United Nation General Assembly to interact and discuss crucial issues of human right, to motivate minorities, women, poor and disabled person to participate in the event. इसके साथ आपको ये भी याद रखना है कि United Nation prize in the field of human rights is awarded on human rights day, अर्थात मानवाधिकार दिवस पर ही यूनाइटेड नेशन का जो प्राइज है ह्यूमन राइट्स की फील्ड में, मानवाधिकार की फील्ड में, वो भी आज के दिन ही दिया जाता है। इसके अलावा अगर हम universal declaration of human rights के बारे में चर्चा करें तो universal declaration of human rights जो है वो एक माइलस्टोन डॉक्यूमेंट है जो प्रोक्लेम करता है the first ever global enunciation of human right which everyone is inherent entitled to as a human being regardless of race, colour, religion, sex, language, political और other opinion, national और सोशल ओरिजिन, प्रॉपर्टी, बर्थ और अदर स्टेटस। तो यहाँ पर हमारे Current Affairs का सेक्शन खत्म होता है और अब हम कुछ स्टैटिक फैक्ट्स डिस्कस करेंगे। Let's talk about some important facts. और यहाँ पर आज हम चर्चा करेंगे कुछ पॉइजनिंग डिजीजेस के बारे में, कुछ विषाक्तता रोग के बारे में। यहाँ पर हम चर्चा करेंगे कि किस पदार्थ की विषाक्तता के कारण कौन सा रोग होता है। तो सबसे पहले लेड अर्थात सीसा जो होता है उसकी विषाक्तता से प्लम्बिज्म नाम का रोग होता है। इसके बाद में कैडमियम की विषाक्तता से, अगर आप कैडमियम का ज्यादा सेवन कर लेते हैं तो उसकी विषाक्तता से इतई इतई नाम का रोग होता है। इसके अलावा मरकरी की जो विषाक्तता होती है, मरकरी के अत्यधिक सेवन से मैड हैटर्स डिजीज होता है। मरकरी की विषाक्तता से होने वाले डिजीज को मीना माता डिजीज भी बोला जाता है। अगर हम मीना माता डिजीज के बारे में बात करें तो Minamata disease was so named because it was first discover in Minamata city of Japan. Japan के मीनामाता शहर में इस डिजीज को पहली बार डिस्कवर किया गया था, इसलिए इसका नाम जो है वो मीनामाता डिजीज रखा गया है। इसके अलावा कॉटन डस्ट की जो विषाक्तता होती है उससे बाइसिनोसिस नाम का रोग होता है, जिसे ब्राउन लंग डिजीज भी कहा जाता है। इसके बाद में एस्बेस्टॉस की विषाक्तता से मेसोथेलियोमा होता है, साथ ही एस्बेस्टॉस की विषाक्तता से व्हाइट लंग डिजीज भी होता है। कोल डस्ट जो होती है, कोयले की जो धूल होती है, उससे ब्लैक लंग डिजीज होता है। इसके अलावा जो सिलिका डस्ट होती है उससे सिलिकोसिस होता है और आयरन डस्ट जो होती है उससे साइड्रोसिस होता है। तो ये जो नाम है ये आपको ध्यान रखने हैं। आपसे पूछ लिया जाएगा कि इताई इताई जो है वो किस पदार्थ की विषाक्तता के कारण होता है या फिर मीना माता डिजीज जो है वो किसके कारण होता है, तो ये आपको ध्यान रखने हैं। अब हम चलते हैं प्रैक्टिस क्वेश्चंस की तरफ। ये जो प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपको यहाँ दिए जा रहे हैं इनका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। According to Sangam text who control the Lakshadweep island? Sangam ग्रंथों के अनुसार लक्षद्वीप द्वीपों को किसने नियंत्रित किया था? पहला है मराठा, दूसरा है पल्लव, तीसरा है चोल और चौथा है चेरा। इसके बाद में दूसरा है which of the following uninhabited island of Lakshadweep has been declared as a bird sanctuary. Lakshadweep के निम्नलिखित में से किस निर्जन द्वीप को पक्षी अभ्यारण्य घोषित किया गया है? पित्ती, लक्कादीव, अमिनीदीवी या मिनिकॉय। अगला है name the winner of 2020 male world athlete of the year. 2020 पुरुष विश्व एथलीट ऑफ द ईयर के विजेता का नाम बताइए। नूह लाइंस, डैनियल स्टे, मॉन्डो डुप्लांटिस या सर्जी बुबका। अगला है when is human right day observed? मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? 7 दिसंबर, 8 दिसंबर, 9 दिसंबर या टेंथ ऑफ दिसंबर। अगला है which player has won the 2020 female world athlete of the year? किस खिलाड़ी ने 2020 महिला विश्व एथलीट ऑफ द ईयर जीता है? कैटरीन इबारगुएन, यूलिमार रोजास, रॉबिनी पीनेंडो या ओल्गा रेपाकोवा। अगला है as per the new survey conducted by Nepal and China the height of Mount Everest has became taller by.
नेपाल और चीन के द्वारा किए गए नए सर्वेक्षण के अनुसार माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई डैश से अधिक हो गई है। कितने मीटर अधिक हो गई है? 0.25 मीटर, 0.55 मीटर, 0.86 मीटर या 0.91 मीटर। अगला है what is the theme of India Mobile Congress 2020? India Mobile Congress 2020 का विषय क्या है? Inclusive innovation, smart secure sustainable, imagine a new connected world, digital infrastructure toward the digital economy, connecting the next billion. अगला है which country has won the 2020 United Nations Investment Promotion Award of UNCTAD? किस देश ने UNCTAD का 2020 संयुक्त राष्ट्र निवेश प्रोत्साहन पुरस्कार जीता है? सिंगापुर, भारत, जापान या नेपाल। अगला है विश्व स्वास्थ्य संगठन फाउंडेशन के पहले मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the first chief executive officer of World Health Organization Foundation? Jyoti Datta, Vivek Murthy, Anil Soni या सौम्या स्वामीनाथन। अगला क्वेश्चन है what was India's most search word on Google in 2020? 2020 में गूगल पर भारत का सबसे अधिक खोजा जाने वाला शब्द कौन सा था? Corona virus, IPL, US election results या बिहार इलेक्शन रिजल्ट्स। तो यहाँ पर हमारा आज का डिस्कशन खत्म होता है। Thank you so much for today's discussion. I hope you like this session. Please like, share and subscribe to our channel. Thank you so much.